दोस्तों, जय हिंद। दोस्तों, आज हम आपके साथ एक ऐसा टॉपिक लेकर आए हैं जो एग्ज़ाम की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण है। यह टॉपिक है प्रमुख पंचवर्षीय योजनाएँ एवं उनसे संबंधित फैक्ट। आज हम जानेंगे कि पंचवर्षीय योजनाओं से पूछे जाने वाले प्रश्न कैसे पूछे जाते हैं और क्या-क्या पूछे जा सकते हैं। सारी पंचवर्षीय योजनाएँ जितनी भी अभी तक लागू हुई हैं उन सब के बारे में एक एक फैक्ट जानने का प्रयास करेंगे और देखेंगे कैसे कैसे आखिर क्वेश्चन बनते हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं आज के इस सेशन की। देखते हैं पंचवर्षीय योजनाओं के बारे में। आपको बता दें कि स्वतंत्रता के पश्चात जब संविधान सभा का गठन हुआ और संविधान सभा ने कार्य करना प्रारंभ किया, उसके बाद हमें कार्य योजना बनाने के लिए किसी न किसी एक योजना की आवश्यकता थी। हम क्या करते, हमने पंचवर्षीय योजनाएँ बनाई, पाँच वर्षों की एक योजना बनाई। इसके अंतर्गत हमने कई लक्ष्य रखे कि इस समय अवधि में हमें ये करना है, ऐसे करना है और किन किन क्षेत्रों में अपने आप को एक आधार संपन्न, अच्छी से अच्छे ये सुविधाएँ, आधारभूत सुविधाएँ कैसे लागू करनी है, कैसे उनको पाना है, क्या-क्या मानक होंगे, इस हिसाब से हमने अपने आप को बनाया। तो कई पंचवर्षीय योजनाएँ लागू करते गए लगातार हम। बारह पंचवर्षीय योजनाएँ कुल भारत में लागू हुई। कितनी हुई? बारह। आपको याद रख लेना है। अभी तक कुल बारह पंचवर्षीय योजनाएँ लागू हुई, उसके बाद से फिर कोई पंचवर्षीय योजना लागू नहीं हुई है। तो आपको बता दें, पहली पंचवर्षीय योजना, बहुत कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि प्रथम पंचवर्षीय योजना कब लागू हुई थी, तो आप बता देंगे प्रथम पंचवर्षीय योजना लागू हुई थी उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन के बीच में। या सीधा सीधा क्वेश्चन आता है एग्जाम में कि प्रथम पंचवर्षीय योजना कब लागू हुई थी, तो उन्नीस सौ इक्यावन में। या उसका समय पूछ सकते हैं, ड्यूरेशन, तो आप बता देंगे उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन। ठीक है, एक तो ये बात रही। इसके बाद क्वेश्चन दूसरा बनता है यहाँ पे कि प्रथम पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित थी, तो आप बता देंगे पहली पंचवर्षीय योजना हैरड डोमर मॉडल पर आधारित थी। किस पर? हैरड डोमर मॉडल पर आधारित। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है, आपको रट लेना है बिल्कुल कि प्रथम पंचवर्षीय योजना हैरड डोमर मॉडल पर आधारित है। ठीक है, एक तो बात यहाँ से हो गई। इसके बाद ये पूछता पूछा जाता है कि प्रथम पंचवर्षीय योजना किस का मुख्य बिंदु क्या था या किस चीज़ पर बल दिया गया, तो आप याद रख लेंगे कृषि विकास पर। कृषि को महत्व दिया गया कि कृषि का विकास कैसे हो देश में, इस चीज़ को आधार माना गया। तो आपका होगा कि अगर आ जाए क्वेश्चन कि प्रथम पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत किस चीज़ पर बल दिया गया, तो कृषि विकास पर बल दिया गया। ठीक है, क्या था, इस योजना में लक्ष्य रखा गया था दो दशमलव एक परसेंट का, और जबकि प्राप्ति हुई थी तीन दशमलव सात परसेंट। ठीक है, तो हम कह सकते हैं कुछ हद तक ये सफल थी। ठीक है, अब देखते हैं इसके महत्वपूर्ण तथ्य क्या-क्या थे, इस योजना के महत्वपूर्ण तथ्य क्या-क्या थे। तो आपको बता दें कि इस योजना के अंतर्गत भाखड़ा नांगल बांध, जो आपने सुना होगा, भाखड़ा नांगल, दामोदर एवं हीराकुंडा कुंड जैसी बहुउद्देशीय परियोजनाओं का प्रारंभ हुआ। इसी समय जब ये, ये पंचवर्षीय योजना चल रही थी, इसी समय क्या हुआ, भाखड़ा नांगल, दामोदर, हीराकुंड जैसी कई सारी परियोजनाएँ थी, उनका शुभारंभ हुआ। और एक क्वेश्चन बहुत आता है कि सामुदायिक विकास कार्यक्रम, जिसमें सभी प्रकार से किसी के, के सामुदायिक में कैसे विकास संपन्न हो, इन चीज़ों को देखकर एक कार्यक्रम की शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ बावन में, जिसे सामुदायिक विकास कार्यक्रम कहा गया। तो क्वेश्चन ऐसे बनता है कभी कभार कि प्रथम सामुदायिक विकास कार्यक्रम की शुरुआत किस पंचवर्षीय योजना में हुई, तो आप बता देंगे प्रथम पंचवर्षीय योजना में। कब हुई? प्रथम पंचवर्षीय योजना में सामुदायिक विकास कार्यक्रम की शुरुआत हुई दो अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को। ठीक है, आपको याद रखना है, दो अक्टूबर को गांधी जी की जयंती मनाते हैं हम लोग। ठीक है, अब बात करते हैं द्वितीय पंचवर्षीय योजना की। ठीक है, तो द्वितीय पंचवर्षीय जो योजना थी वो उसका समय रहा 1956 से 1961 तक। कब था? 1956 से 1961 तक। ये इसका मॉडल क्या था? इसका मॉडल था नेहरू महालनोबिस का मॉडल। इसे कहते हैं नेहरू महालनोबिस का मॉडल। मॉडल आपको क्वेश्चन आ सकता है कि द्वितीय पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित थी, आप बता देंगे नेहरू महालनोबिस के मॉडल पर आधारित थी। केंद्र बिंदु क्या थे, क्या क्या थे इस योजना के? तो केंद्र बिंदु क्या क्या थे? आधारभूत भारी उद्योगों पर बल दिया गया था इसमें। भारी उद्योगों को कैसे बढ़ाया जाए देश में, इस चीज़ पर विशेष बल दिया गया। और देखते हैं मुख्य तत्व क्या क्या थे इस योजना के। तो प्रमुख तत्व क्या क्या थे आप देखें कि इसी समय जो चितरंजन लोकोमोटिव इसकी स्थापना है, तो आपने सुना होगा रेल से संबंधित है यहाँ पे, ठीक है, इंजन बनते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो इसके अलावा ग्रीन प्लांट, जो ग्रीन स्टील प्लांट एक योजना जिसके तहत आपने सुना होगा, कई बार क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि राउरकेला उड़ीसा में स्थापित किया गया, भिलाई छत्तीसगढ़ में और दुर्गापुर पश्चिम बंगाल में। ये तीन स्टील प्लांट की स्थापना हुई थी द्वितीय पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत, ठीक है। और इससे महत्वपूर्ण क्वेश्चन ये बनते हैं कि राउरकेला किस देश के सहयोग से राउरकेला की स्थापना की गई, तो आप देखेंगे जर्मनी के सहयोग से की गई। भिलाई जो था छत्तीसगढ़ में, उसके सोवियत संघ यानी जो आपका रूस है उसके सहयोग से। और इसके अलावा दुर्गापुर जो था पश्चिम बंगाल में, इसकी स्थापना ब्रिटेन के सहयोग से की गई, ठीक है। और आप देखेंगे कि स्टील पर भारी उद्योग, ये क्या है? भारी उद्योग हैं और इसीलिए इनमें भारी उद्योगों की स्थापना की गई और इसी पर विशेष बल दिया गया था। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं तृतीय पंचवर्षीय योजना। तृतीय पंचवर्षीय योजना की समय जो अवधि थी वो क्या थी? वो थी 1961 से उन्नीस इसका लक्ष्य क्या था? पाँच दशमलव छः परसेंट। प्राप्ति क्या हुई? सिर्फ़ दो दशमलव आठ परसेंट ही, यानी हम कह सकते हैं ज़्यादा कारगर सिद्ध नहीं हुई। लेकिन हुआ क्या था, ये मॉडल पूछा जाता है कि तृतीय पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित थी, तो आप देखेंगे तृतीय पंचवर्षीय योजना जो थी वो जे सैंडी सुब्रमण्यम चक्रवर्ती मॉडल पर आधारित थी। किस पर थी? जे सैंडी सुब्रमण्यम चक्रवर्ती मॉडल पर आधारित थी। ठीक है, केंद्रीय बिंदु क्या क्या थे इसके जिस पर विशेष बल दिया गया? आत्मनिर्भर एवं स्वतः स्फूर्ति अर्थव्यवस्था, मतलब ऐसी अर्थव्यवस्था जो आत्मनिर्भर हो, दूसरे पर निर्भर नहीं हो, उद्योग ऐसे स्थापित हो जो आत्मनिर्भर हो, यानी लघु उद्योग को भी इसमें शामिल किया गया। आप कह सकते हैं कि लघु उद्योग पर, हस्तकला पर, इन पर ज़्यादा विशेष बल दिया गया। ठीक है, इसमें जो बहुत एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन आता है कि बोकारो स्टील प्लांट आपने सुना होगा, ठीक है, इसकी स्थापना की गई थी। ठीक है, बोकारो की स्थापना की गई थी रूस के सहयोग से, आपको याद रख लेना है। तो ये प्रश्न आता है, बोकारो है क्या? शायद बोकारो झारखंड में है। ठीक है, आप देख लेंगे सही से, झारखंड में है। इसके अलावा प्रमुख तथ्य क्या क्या थे इस योजना के? अब तक की सबसे विफल योजना थी ये। जितनी भी योजनाएँ अब तक लागू हुई थी उनमें ये सबसे विफल थी। ये नहीं कह सकते हम कि ये सबसे सबसे विफल थी। ये अब तक जितनी योजनाएँ लागू हुई थी, जैसे ये तृतीय थी तो इससे पहले जो दो योजनाएँ थीं उनमें ये सबसे विफल योजना थी। अब तक की ये सबसे कैसी थी? विफल योजना थी। ठीक है, और विफलता के कारण क्या थे? महत्वपूर्ण कारण थे, और वो कारण थे भारत चीन युद्ध उन्नीस सौ बासठ में हो जाना, जिससे हमें काफ़ी क्षति हुई। भारत पाक युद्ध उन्नीस सौ पैंसठ में हुआ और उसी समय सूखा पड़ा था। ठीक है, तो इतनी सारी चीज़ें हमारे साथ घटित हुई। ठीक है, इस कारण हम अपने उद्देश्यों, अपना जो लक्ष्य था उसको पूरा नहीं कर सके और ये योजना जो थी वो विफल हो गई। नेक्स्ट देखते हैं, इसी समय क्या हुआ, जब इतना सारा कुछ घटा देश में, ये भारत चीन युद्ध हो गया, भारत पाकिस्तान युद्ध हो गया, व्यापक सूखा पड़ गया, तो हुआ क्या इसी बीच, इसी बीच तो हमारे पास इतना समय नहीं था और उस समय इतनी स्थिति अच्छी नहीं थी कि हम कोई अगली योजना का लक्ष्य रख सकें, इसीलिए हमने योजना अवकाश चलाया। क्या चलाया? योजना अवकाश। प्रथम योजना अवकाश इसे कहा जाता है। पूछा भी जाता है, एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि प्रथम योजना अवकाश कब से कब तक रहा, तो आप बता देंगे उन्नीस सौ छियासठ से उन्नीस सौ उनहत्तर तक। एक एक वर्ष की तीन योजनाएँ चलाई गई इसी बीच। अब पाँच वर्ष की योजनाएँ न चलाकर एक एक वर्ष की तीन योजनाएँ चलाई गई, ये याद रखना है आपको, ठीक है। एक एक वर्ष के लक्ष्य निर्धारित किए गए। आपको बता दें विषम परिस्थितियों के कारण ऐसा हुआ था। अभी हमने बताया था आपको, क्योंकि भारत पाकिस्तान का युद्ध हुआ था, व्यापक सूखा पड़ा था, भारत चीन का उन्नीस सौ बासठ में जो बहुचर्चित युद्ध है वो हुआ था। तो इस कारण तीन तीन एक या तीन साल के लिए एक एक वर्ष की योजनाएँ चलाई गई और ये प्रथम योजना अवकाश है, ठीक है, आप ये याद कर लेंगे। इसके अलावा आप देखेंगे चौथी पंचवर्षीय योजना। चौथी पंचवर्षीय योजना की समय अवधि क्या है? ये थी उन्नीस सौ उनहत्तर से लेकर उन्नीस सौ चौहत्तर थी, ठीक है, उन्नीस सौ उनहत्तर से उन्नीस सौ चौहत्तर तक। लक्ष्य क्या क्या रखे गए? लक्ष्य था पाँच दशमलव सात परसेंट का, लेकिन प्राप्ति हुई तीन दशमलव चार परसेंट की। अभी हम उभरे ही थे, जो हमने पीछे देखा इतना सारा, उससे हम उभरे थे, ठीक है। तो हमने जो मॉडल अपनाया वो कौन सा मॉडल था? अशोक रुद्र एलन मान्य मॉडल। इस मॉडल का नाम था अशोक रुद्र एलन मान्य मॉडल था। और चौथी पंचवर्षीय योजना का इसके केंद्र बिंदु क्या क्या थे? स्थिरता के साथ आत्मनिर्भरता। अब चूँकि हमारी जो अर्थव्यवस्था थी वो स्थिर नहीं थी, हम बहुत सारी चीज़ों को झेल चुके थे, कई सारे हमारे पास ऐसी चीज़ें थी, जैसे अभी बताए थे युद्ध का कारण था, तो हमारी अस्थिरता हो गई थी देश में। उस अस्थिरता को स्थिरता में बदलने के लिए आत्मनिर्भर होना बहुत ज़रूरी था। तो हमने क्या किया, हमने क्या किया, हमने प्रारूप तैयार किए। कौन सा प्रारूप तैयार किया गया? डी आर गाडगिल मॉडल। एक डी आर गाडगिल जो थे उन्होंने एक प्रारूप तैयार किया, ठीक है। और क्या हुआ, बहुत बड़ा काम हुआ जो कई बार एग्जाम में भी क्वेश्चन आता है। चौदह बड़े बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ इसी समय उन्नीस सौ उनहत्तर में। इसी समय चौदह बड़े बैंकों का क्या हुआ, राष्ट्रीयकरण हुआ। आपको याद रखना है, इसी समय चौदह बड़े बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ। तो ये क्वेश्चन भी आता है कि चौदह राष्ट्रीयकरण बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब हुआ, तो उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ। आपको ये याद रखना है। इसके अलावा पहली बार ये बात सामने आई कि जनसंख्या वृद्धि पर अंकुश लगाना है, जनसंख्या वृद्धि को कम करना है। उसके लिए उपाय सुझाए गए, उसके लिए कई सारी नीतियाँ अपनाई गई, ठीक है। तो स्थिरता में लाने का प्रयास किया गया इस योजना के तहत, जो चौथी पंचवर्षीय योजना थी। ज़्यादा सफल तो नहीं, लेकिन कुछ हद तक हमने अपनी रफ्तार पकड़ी। नेक्स्ट देखते हैं पांचवी पंचवर्षीय योजना। पांचवी पंचवर्षीय योजना जब आई, वो समय था उन्नीस सौ चौहत्तर से उन्नीस सौ उन्यासी के, ठीक है। लक्ष्य रखा हमने चार दशमलव चार परसेंट का, लेकिन प्राप्ति हम हुई चार दशमलव नौ परसेंट की, यानी अब हमारी कुछ स्थिरता आई हमारे अर्थव्यवस्था में अब कुछ स्थिरता आई और जो मॉडल था ये बहुत फ़ेमस है। कई बार एग्ज़ाम में आ चुका है कि पांचवी पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित थी, तो आपको याद कर लेना है आगत निर्गत मॉडल। कौन सा मॉडल था? आगत निर्गत मॉडल। इसके केंद्र बिंदु क्या थे? केंद्र बिंदु थे निर्धनता उन्मूलन एवं आत्मनिर्भरता। महत्वपूर्ण हो जाता है ये निर्धनता उन्मूलन, गरीबी से कैसे उभरा जाए, ये हमने प्रयास किया। हमने लक्ष्य रखा है इन पाँच सालों में कि गरीबी से हमें कैसे उभरना है और आत्मनिर्भर कैसे बनना है, इन चीज़ों पर हमने विशेष बल दिया। इसके अलावा आप देखेंगे प्रमुख तथ्य इसके क्या क्या रहे। प्रमुख तथ्य रहे, अपने निर्धारित समय से एक वर्ष पहले ही योजना समाप्त हो गई, तो क्वेश्चन यहाँ से बन जाता है। क्वेश्चन क्या बनता है कि वो कौन सी योजना थी जो अपने निर्धारित समय से एक वर्ष पहले ही समाप्त हो गई, वो थी पांचवी पंचवर्षीय योजना। आपको याद कर लेना है अच्छे से, महत्वपूर्ण क्वेश्चन हो जाता है किसी भी एग्जाम के लिए ये कि वो कौन सी योजना थी जो अपने समय अवधि यानी पाँच साल साल से पहले ही चार वर्ष में समाप्त हो गई, यानी एक वर्ष पहले ही समाप्त हो गई, वो थी पांचवी पंचवर्षीय योजना। निर्यात में वृद्धि और आयात में कमी आई, ठीक है। इसके अलावा एमएनपी तथा कर के बदले अनाज 1978 में ये योजना चलाई गई। एन एमएनपी की योजना ये कब चलाई गई? 1978 में, याद रखना है आपको। और गरीबी उन्मूलन का नारा सर्वप्रथम इसी योजना में दिया गया था। कभी पूछा जाए क्वेश्चन कि गरीबी उन्मूलन के लिए नारा कब दिया गया, तो इसी योजना के तहत दिया गया था, पांचवी पंचवर्षीय योजना के तहत। कब? ये उन्नीस सौ चौहत्तर से उन्नीस सौ उन्यासी के बीच चली, तो 1978 के समय की बात है, तब ये नारा दिया गया, ठीक है। जनता पार्टी की सरकार थी, ठीक है। जनता पार्टी की इस समय क्या थी? सरकार थी, आपको ये याद रखना है। किसकी सरकार थी? जनता पार्टी की, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, इसी समय क्या हुआ, एक और योजना अवकाश आता है और उसे जानते हैं हम अनवरत योजना अवकाश के नाम से, यानी इसे दूसरा योजना अवकाश कह सकते हैं हम, अनवरत योजना अवकाश या दूसरा योजना अवकाश कह सकते हैं। हुआ क्या, जनता पार्टी ने लगातार दो वर्षों के लिए अनवरत योजना बनाई। इस योजना का प्रतिपादन किसने किया था? नोबेल पुरस्कार विजेता जो थे गुन्नार मिर्डल ने। किसने किया था? गुन्नार मिर्डल ने। इसका और इसको लागू करने का श्रेय जाता है टी डी टी लकड़वाला को। किसे? डी टी डी टी लकड़वाला को जाता है, ये याद रखना है। कभी भी आपसे अगर पूछा जाए क्वेश्चन एग्जाम में इस प्रकार से बन सकता है कि अनवरत योजना को लागू किसने किया था? तो आप कह सकते हैं डी टी लकड़वाला ने। और इस योजना का प्रतिपादन किसने किया था? अगर ये क्वेश्चन आए तो नोबेल पुरस्कार विजेता थे गुन्नार मिर्डल, इन्होंने इस योजना का प्रतिपादन किया था। और ये इस ये योजना चली कब से कब तक थी? 1978 से उन्नीस इसे अनवरत योजना अवकाश भी कहा जाता है, इसे द्वितीय योजना अवकाश भी कहा जाता है। तो आप इतना समझ लेंगे और पढ़ लेंगे और याद भी कर लेंगे अच्छे से, और ये किसी भी एग्जाम में आपके लिए महत्वपूर्ण होगा। नेक्स्ट देखते हैं, इसके बाद आई छठी पंचवर्षीय योजना। इस योजना में क्या हुआ? इस योजना के तहत इसकी समय अवधि जो थी वो थी कितनी? 1980 से 1985। इसका लक्ष्य रखा गया पाँच दशमलव दो परसेंट, प्राप्ति कितनी हुई? पाँच दशमलव चार की। मॉडल वही रहा, कौन सा? आगत निर्गत मॉडल था। केंद्रीय बिंदु क्या कहते हैं? मुख्य मुख्य बिंदु गरीबी निवारण, गरीबी उन्मूलन या गरीबी निवारण, ठीक है, और रोजगार का सृजन। अब ये हुआ कि रोज इन पाँच सालों में कैसे रोजगार संपन्न कराया जाए, कैसे रोजगार दिया जाए लोगों को, जिससे वो आत्मनिर्भर हो सकें और देश की अर्थव्यवस्था में योगदान दे सकें। महत्वपूर्ण तत्व क्या क्या थे इस योजना के? गरीबी एवं बेरोजगारी उन्मूलन के लिए आईआरडीपी और एनआरईपी ये दो योजनाएँ चलाई गई, इनका विस्तार किया गया। इसी समय ट्राइसेम, ठीक है, D W A C R A, R E L E G P आदि रोजगार कार्यक्रम, ये सब रोजगार कार्यक्रम हैं, इस तरीके के रोजगार कार्यक्रम चलाए गए। इसके अलावा गरीबी निर्देशांक, ग्रामीण क्षेत्र में ये निर्धारित किया गया कि गरीबी को कैसे निर्धारित किया जाएगा, कौन गरीब है, तो 24 कैलोरी प्रति, 2400 कैलोरी प्रति व्यक्ति, और शहरी में बताया गया कि 2100 कैलोरी ये निर्देशांक था। इससे अगर कोई ए, नीचे अगर है तो वो गरीबी में होगा, मतलब इतना तो भोजन उन्हें उपलब्ध होना चाहिए, इतनी उनका आहार होना चाहिए, इतनी कैलोरी उन्हें मिलनी चाहिए मात्रा, ये सब निर्धारित किया गया। इसके अलावा आप देखेंगे सातवीं पंचवर्षीय योजना। सातवीं पंचवर्षीय योजना में क्या था? इसकी समय अवधि जो थी वो थी 1985 से 1990। लक्ष्य रखा गया पाँच परसेंट का। मॉडल था छठवीं योजना एवं वकील। कोई मॉडल नहीं रखा गया, लेकिन छठवीं योजना को बढ़ावा देना था इसमें, ठीक है। और इसकी प्राप्ति हुई कितनी? छः दशमलव जीरो दो परसेंट। इसके केंद्र बिंदु थे मुख्य मुख्य सामाजिक न्याय के साथ विकास, सामाजिक न्याय के साथ विकास, सामाजिक न्याय कैसे हो, सबको समान अवसर कैसे मिले और विकास कैसे हो, इस तरीके के बिंदु महत्वपूर्ण थे इस योजना के अंतर्गत। ठीक है, प्रमुख तत्व क्या क्या थे इस योजना के? प्रमुख तत्व थे गरीबी पर प्रत्यक्ष प्रहार हेतु कई कार्यक्रम चलाए गए, कई कार्यक्रमों का आयोजन किया गया कि गरीबी को कैसे बचा जाना है, कैसे विकास करना है देश का, ठीक है, कैसे हर जन को रोजगार सृजन कराने हैं, ये बेहतर लक्ष्य थे और इन पर काम हो रहा था। इस समय फूड वर्क एंड प्रोडक्टिविटी का नारा दिया गया। ये बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है कि food work food work and productivity का नारा कब दिया गया, ठीक है, तो ये दिया गया था, आप देख रहे हैं सातवीं पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत। इसके अलावा पारिस्थितिकी एवं पर्यावरण संरक्षण पर बल दिया गया। इसी समय पर्यावरण संरक्षण अधिनियम आता है, आप याद रख लेंगे, और ऊर्जा संरक्षण एवं परंपरागत स्रोतों का विकास किया गया। ये इसके महत्वपूर्ण तत्व थे। तो दोस्तों, आज हमने सात पंचवर्षीय योजनाएँ पढ़ी हैं। आगे के वीडियो में हम बची हुई और पंचवर्षीय योजनाओं का अध्ययन करेंगे। आपसे उम्मीद करते हैं कि आप इस वीडियो को एक से अधिक बार देखें, रिवाइज करें और दिमाग में इन पॉइंट्स और इन फैक्ट्स को बैठा लें। इनसे संबंधित प्रश्न अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं, जो आप अगर इसमें पढ़ लेंगे अच्छे से, आप रट लेंगे तो आपके एग्जाम में महत्वपूर्ण साबित होंगे और आपको किसी भी एग्जाम में आप आसानी से प्रश्न हल कर पाएंगे। दोस्तों, अगले वीडियो के साथ आपसे फिर मिलते हैं, तब तक के लिए विदा चाहते हैं। नमस्कार, जय हिंद।